मानन ये प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोजीजदी विर्यो कॉंफरेंसिंग के माध्यम से हम सभी के समक्ष है शौर्य वीरता और पराक्रम की ये धरा विक्सित भारत का विक्सित राजिस्थान आपका घणो घणो स्वागत करता है आप सभी की कर्तवल द्वनियों के बीच हम अभिनंदन करते हैं मानन ये प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोजीजी का मानन ये मुख्यमंत्री राजिस्थान श्री भजनलाल शर्मा जी सहित पूरे राजिस्थान की 200 विधन सभाक शेत्र के 15 लाग प्रदेश वासी मानन ये प्रधानमंत्री जी का अभिनंदन कर रहे हैं मानन ये मुख्यमंत्री राजिस्थान श्री भजनलाल शर्मा जी से हमारा निवेदन की राजिस्थान में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोजी जी की स्वागत के लिए अपना स्वागत उद्भूधन प्रदान कर को लिए भारत माता की भारत माता की आज के इस विक्षित भारत संकल्प यात्रा के राजिस्थान की दो से विदान सवाओं के इस कारिक्रम में हमारे बीच में दुनिया के सबसे बड़े नेता और हमारे देश के ये सोची प्रदान मंत्री नरंद्र मोदी जी का मैं स्वागत और अबनद्र करता हूँ राजिस्थान की आठ करोड जन्ता की तरफ से के उन्होंने हम को ये मौका दिया और आपकी एक गर्मा में विक्षित और हमारी ये उपस्थिती सदेव हमें याद रहेगी मैं आपका बहुत बहुत स्वागत और अबनदन करता हूँ विक्षित भारत विक्षित राजिस्थान हमारा सामुएक संकल्प आपका जो सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सबका प्रियास के मूलमंतर के आदार पर आप से प्रेणा ले करके हम चल रहे हैं विक्षित वारत संकल्प यात्रा में प्रदेश भर में कई जगे मुझे भी जाने का मौका मिला है मेरा अन्वाब है कि इसमें करोणों लोगों को सम्मल मिला है यही नहीं इस यात्रा के मात्यम से हमने पंडितीन द्याल उपायते हैं जी के अन्तोधे को जो माननी है ये सोशी प्रदान मंत्री जी ने 2014 से लगातार गरीब कल्यान की योजना है और विवेका नंजी का दे उनको लेकर के आप चले हैं इस संकल प्यात्रा में मेरे को लूणी जोधपुर भानीपुरा भीकानेर तलवाड़ा बासवाड़ा आसीन भीलवाड़ा गाना हेड़ा केकडी अजमेर बिलोता रासमन नाई उदेपुर में स्याला नागोर में बोसाना सीकर में लाममारी सिंग तोंक जैसे केमपों में जाने का अफसर मिला है मैं निस्षित रूप से कह सकता हूँ कि इनी सिवरों के माध्यम से राजिस्तान के अंदर साड़े तीन करोड लोगों से जादा भागिदारी इन केमपों में रही है पिच्चिन मिलाक आइसवान भारत कार्ड की एक एवाई सीकर प्रदेश सब से आगे पहले नमबर पर आया है बिसिष्ट स्वास्त अव्यान प्रदर्सन पीएम जीवन जोती भीमा योजनार पीएम सुरुक्चा भीमा की संक्या में प्रदेश पहले इस्तान पर रहा है यात्रा के दवरान 15,000,000 किसान करेडिर कार जारी करने का काम हमारे इस यात्रा के दवरान हुआ है मेरी कहानी मेरी जवानी में प्रदेश पहले इस्तान पर रहा है पिये मुचला योजना में आठ लाग पंजिन कर हमें पहले पाइदान पर हमारा राजिस्तान आया है इस्तानी खिलाडी, खिलाडीयों, कलाकारों, विद्यार्थियों और महलाओं को पुरुसकार देने में हमारा प्रदेश पहले पाइदान पर है 10,621 गिराम पंचातों में बूर कार के सत प्रिसर डिजीटल करने का काम इन अव्यानों के माध्यम से हुआ है यह यात्रा लोगों को योजनाओं का लाव देने के लिए जागरित वी किया है और योजनाओं का अंतिम छोर पर प्यक्ति जो खड़ा है उसको लाव भी इसमें मिला है देश में गरीब एटाओं के नारे तो बहुत लोगों ने दिये थे लेकिन में मैज ना रही ना बनकर रह गए लेकिन देश की यह सोशी प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने गरीब व्यक्ति को अपनी योजनाओं के केंद्र में रखकर उस तक लाव पहुचाने का गंबीर प्यास किया गया है मैं कहना चाहता हूँ कि आज जो हमारी दोजार सोदे से योजना थी उनका अंकलन भी किया गया और जो व्यक्ति पात्र है वो किसी भी तरह से पात्र व्यक्ति रहना जाए इसके लिए इस संकल भारत योजना के माध्यम से प्रियास भी किया गया नई नीतियां और इन्हें धरातफल उतारने की इमानदारी कोशिसें के जरी ये देश आगे बढ़ रहा है पहले सरकार की ओर से एक रुपा भेजा जाता था तो कहते थे कि पंद्रह पैसे पहुंचते हैं लेकिन इस लीकेज को रोकने के लिए देश की ये सोशी प्रदानमंत्री जी ने इसके पचास करोड से अधिक जन्दन खाते खोल कर पैंशन सबसिडी की रासी डीवीटी के जरीए लावारतियों तक भेजने का अभूत पूर्व कदम है इसे सबसिडी की लीकेज थम गई अब सोपे से जाते हैं तो लावारति को पूरे सो के सोपे से पहुंचते हैं अब आपका हक कोई नहीं खाता क्योंकि अब आपके पास आपका बैंक का खाता है आज आप जो 14,887 करोड रुपे के बिकास कारों की सोगात देने जा रहे हैं निश्यत रूप से मैं मानिये प्रदान मंत्री जी का अविवादन करता हूं कि राजिस्थान के लिए इतनी बड़ी सोगात हैं आपने प्रदेस वासियों को दिये हैं इसके लिए मैं आपको ब आजिस्थान के मात्यम से राजिस्थान के इनपरास सेक्टर और ऊड़ जा पर द्रस का काया कल्फ होगा राजिस्थान में जल साधन संसाधनों की कमी विकास में एकबड़ी बादा है आपने ए-आर्-सी-पी पारवती काली सिंढशंबर लिंक परियोजना के साथ एक इक्रत की जो सोगा दी है उसके लिए पूरे राइस्तान बास्तियों की तरफ से कोट कोट धन्डबाद देता हूं कि तेरे जिलों में पीने का पानी और दो लाक अस्ची अजार हेक्टर से जादा सिचाई के लिए इससे पानी मिलेगा ये निश इसके सम्मान और प्रितिष्टा में इजापा हो रहा है आपके मार्दासन में देश सपलता के नएक कीर्दमान इस्तापिर कर रहा है पूरी दुनिया ने देखा है कि कैसे हमारे प्रेणा सुरोत मानी प्रदानमंत्री जी योगयाई में देश का जंडा चंद्रमा तक कि भारत की डिजिटल एकोनोमी वा यूपी आई की चर्चा पूरी दुनिया में हो रही है आपके प्रदासन का ही प्रणाम है कि हमारे देश की अर्थ व्यवस्ता में दुनिया की बहतरी संस्ताइं अपना विश्वास प्रिगट कर रही है आपकी यह सोच है जो राध पत् है दोजार सेतालिस तक बिक्सित भारत के संकल्प को साकार करने के लिए आपने जो मार्क प्रसंस्त किया है उससे पूरी दुनिया में भारत की प्रतिष्टा बड़ी है गरीवों युवाओं किसानों और महलाओं की प्रगती में भारत की प्रगती को नेद कर उसे मीसन मना आने का जो संकल्प आपने लिया है उसमें हम सभी उसी तरह योगदान देना चाहते हैं जैसे राम से तू के निर्माण में गिलेरी ने दिया था भारत के 75 सोदा दिवसबर पूरे देश को अमरतकाल की अवद्राणां से आपने पर्चित कराया अमरतकाल नए भारत के लिए जी का पीजन है जो देश के लिए एक नया सवेरा है जो भारत की आखांचाओं को पूरा करने का मौका अपने साथ लाएगा आपका ये विचार देश वर में गवर्नेंस का मोडल बन गया है आपके मारतरसन में प्रदेश विकास के पत पर तेजी से अग्रसर हो रहा है बहुत धन्यवाद देता हूँ जैस स्री राम बहुत बहुत धन्यवाद मानन ये मुख्य मंत्री जी आपके और मानन ये प्रदान मंत्री जी के संकल्प से विक्सित भारत और विक्सित राजिस्थान का सपना साकार हो रहा है सपने नहीं हकीकत बुनते हैं तभी तो सब मोधी कुछ उनते हैं प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी की सूरदर्शी सोच से आज हमारा वारत विक्सित भारत बन गया है हमारा राजिस्थान विक्सित राजिस्थान बन गया है केंद्र सरकार और राजिस्थान के विकास के जुड़े प्रमुक प्रोजेक्ट पर आधारित दो लगू फिल्मों के प्रदर्शन के साथ ही माननिय प्रदान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी से हमाना अनुरोध की राजिस्थान में 17,000 करोड रुपे से अधग की विकास परियुजनाओं का रिमोट का बटन दबाकर लोकारपन उद्घाटन और शिलान्यास कर राजिस्थान प्रदेश में विकास की एक सशक्त यात मत्रा का शुभारंब करें आधर्निय प्रदान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी आधर शिलान मंत्री श्री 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 जी विकास में विकास की एक स्वार्य श्रिय। माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मूदी जी के नित्रित्व में गत दस वर्षों में विकसित भारत और विकसित राजस्थान की संकल्पना हुई है साकार शुद्ध पेयजल जीवन के लिए एक अनिवार्य तत्व इसके बिना ना मुम्किन है जीवन की कलबना इसलिए माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मूदी जी द्वारा शुरू किया गया जल जीवन मिशन अब राजस्थान के हर घर को मिलने लगा है शुद्ध पेयजल पाली जिले में 99 गावों के 24,000 से अधिक घरों जालोर जिले के 277 गावों की नर्मदा कैनाल अधारित 536 करोड रुपए की परियोजना से 277 गावों के 1,20,000 घरों 279 करोड रुपए की पोकरण, फलसूंड, बालोत्रा, सिवाना पैकेज 4B पेयजल परियोजना से चंबल, धौलपूर, भरतपूर पैकेज 4 पेयजल परियोजना से 406 गावों के 98,000 घरों 238 करोड रुपए की बूंदी जिले की गरड़दा पेयजल परियोजना से 118 गावों के 22,000 घरों में स्वच पेयजल होगा उकलब्द इसके साथ ही सार्वजनिक निर्माण विभाग द्वारा करवाए गए निर्माण कारियों से आम जन को मिल रहा है लाप बनास नदी पर लगभग 22 करोड की लागत से चानबास सूर्या और अमीनपुरा के बीच बनाए गए 1200 मीटर लंबे वेंटेड कोजवे से आसान हुई ग्रामिनों की राहन आबु रोड मावल सेक्षन के LC 132 पर 35 करोड की लागत से 686 मीटर के आरोबी का निर्माण इसके साथ ही नवलगड रेलवे स्टेशन से बिबासर रोड के चोड़ाई करण और सुद्रडी करण का हुआ कारियर 42 करोड की लागत से 3.75 मीटर से 7 मीटर चोड़ी की गई सड़क ऐसे ही प्रयासों से खिल रही चेहरों पर मुस्कान विक्सित हो रहा राजस्थान मृध्ध प्रदेश विश्व के सर्वाधिक लोक प्रियनेता और यशिस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के कुशल मार्ग दर्शन में पिछले 10 सालों में देश ने तरक्की की नई उचाईउं को छुआ है राजस्थान भी इस तरक्की से जुड़ा जिसकी साक्षी है यहां संचालित होने वाली विभिन परियोजनाएं और उन परियोजनाओं के लिए रिकॉर्ड निवेश राजस्थान में आज किया जा रहा है रेल, सडक, कोईला, उर्जा, नवीकर्निय उर्जा और पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक ज्यास मंत्रा लेकी 15,000 करोड रुपए की परियोजनाओं का राश्ट्र को समर्पण भगत की कोठी स्टेशन में स्लीपर वंदे भारत ट्रेन का अनुरक्षन कारियर हनुमान गढ़ में ट्रेन कोचिंग डेपो आगरा फोर्ट बांदी कुई रेल खंड का दोहरी करण खाती पूरा स्टेशन पर ट्रेन अनुरक्षन की सुविधा वीका नेर में एनलसी का 300 मेगावाट बरसिंग सर सौर उर्जा परियोजना दिल्ली वडोद्रा ग्रीन फिल्ड अलाइनमेंट NH 148N तकली नदी के ऊपर बना मुख्यपुल दिल्ली वडोद्रा ग्रीन फिल्ड अलाइनमेंट NH 148N मेज नदी पर मुख्यपुल दिल्ली वडोद्रा ग्रीन फिल्ड अलाइनमेंट NH 148N मुई गाउं के पास इन पर योजनाओं से सवाई माधुपूर, बून्दी, टॉंक और कोटा को दिल्ली, बडोदरा और मुंबई के मेट्रो शहरों से सुगम और तेज कनेक्टिविटी मिलेगी देबारी में NH-766 लेन ग्रीन फिल्ड उदैपूर बाइपास का निर्माद बिकानेर पीजी, फतेगड़ टू और भादला टू में, आर ई पर योजनाओं के लिए ट्रांसमिशन सिस्टम SEZ 8.1 गीगावाट ट्रांसमिशन सिस्टम सिध्रिडी करन योजना PGCIL के तहत 8.1 गीगावाट ट्रांसमिशन सिस्टम सिध्रिडी करन योजना CPSU की 300 MW सौर उर्जा परयोजनाए, जोधपूर LPG Bottling Plant, जोधपूर फलोंदी रेल विद्यूती करण, बिकानेर रतंगड साधुलपूर रेवाडी रेल विद्यूती करण, जोधपूर राई का बाग मेरता रोड बिकानेर रेल विद्यूती करण, खातीपूरा स्टेशन प और द्योगिक विकास को गती मिलेगी, बलकि आर्थिक उन्नती के साथ रोजगार के अपार अवज़रों का भी स्रिजन होगा। प्रदेश को सौगात दी आपका आभार, और अब माननी प्रधान मंत्री श्री नरेंदर मोधी जी से हमारा अनुरोध, पूरे राजिस्थान और राजिस्थान वासियों को अपने संभोधन के माध्यम से अपना मार्ग दर्शन प्रदान करें। राजस्तान के सभी परिवार जनों को मेरा राम राम, विक्षित भारत, विक्षित राजस्तान इस महत्मुन कारकम में इस समय राजस्तान की हर विदान सभा से लाखों साथ ही जुड़े हुए हैं। मैं आप सभी का अभिनंदन करता हूँ और मैं मुख्यमंत्री जी को भी बधाई देता हूँ कि उन्होंने टक्नोलोजी के इतना शांदार उप्योग करके जन जन तक पहुंचाने का मुझे अउसर दिया है। कुछ दिन पहले फ्रांस के राश्पती जी का आपने जैपूर में जो स्वागत सत्कार किया उसकी गुंज पूरे भारत में इतना ही नहीं पूरे फ्रांस में भी उसकी गुंज रही है। और यही तो राजस्थान के लोगों की खास्यत है। हमारे राजस्थान के भाई भेंज जिस पर प्रेम लुटाते हैं कोई कसर बाकी नहीं चोड़ते। मुझे आध है जब विदान सभाज चुनाव के समय में राजस्थान आता था। तो आप किस तरह हमें आशिरवाद देने के लिए उमर पड़ते थे। आप सभी ने मोदी की गारंटी पर विश्वास किया। आप सभी ने डबल इंजिन की सरकार बनाई। और आप देखिए राजस्थान की डबल इंजिन सरकार ने कितनी तेजी से काम कुरना शुरू कर दिया है। आज राजस्थान के विकास के लिए करिब सत्तरा हजार करोड रुपिय के प्रोजेक्ट का सिलान्यास और लोकारपन हुआ है। ये प्रोजेक्ट रेल, रोड, सावरूर्जा, पानी और लपीजी जैसे विकास कारेकरमों से जुड़े हैं। ये परियोजनाएं राजस्तान के हज्जारों युवाओं को रोजगार देने वाली हैं। मैं इन प्रोजेक्ट के लिए राजस्तान के सभी साथियों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं। भाईयों और बहनों, आपको याद होगा, लाल किले से मैंने कहा था, यही समय है, सही समय है। आज आदि के बाद, आज भारत के पास इस्वर्निम कालखंड आया है। भारत के पास वो अवसर आया है, जब वो दस साल पहले की निराशा को छोड़कर, अब पूरे आत्मविश्वात से आगे बढ़ रहा है। आप याद कीजिए, 2014 से पहले देश में क्या बाते चल रही थी, क्या सुनाई दे रहा था, अखबारों में क्या पढ़ने को मिलता था। तब पूरे देश में होने वाले बड़े बड़े गोटालों की चर्चा ही रहती थी। तब आए दिन होने वाले बम धमाकों की चर्चा होती थी। देश के लोग सोचते थे कि हमारा क्या होगा, देश का क्या होगा, जैसे तैसे जीवन निकल जाए, जैसे तैसे नोकरी बच जाए, कॉंगरेस के राजमें चारों तरफ तब यही माहूल था। और आज हम क्या बात कर रहे हैं? किस लक्ष की बात कर रहे हैं? आज हम विक्सिद भारत की विक्सिद राजस्थान की बात कर रहे हैं। आज हम बड़े सपने देख रहे हैं, बड़े संकल्प ले रहे हैं और उन्हें पाने के लिए तन मन से जुटे हैं जब मैं विख्सित भारत की बाद करता हूँ, तो ये केवल शब्द भर नहीं हैं, ये केवल भाव भर नहीं हैं, ये हर परिवार का जीवन सम्रुद्ध बनाने का अभियान है ये गरीवी को जड़ से मिटाने का अभियान है, ये युवाओं के लिए अच्छे रोजगार बनाने का अभियान है, ये देश में आदूनिक सुविधाएं बनाने का अभियान है मैं कल रात में ही विदेश यात्रा से लोटा हूँ, ये ये और कतर के बड़े बड़े नेताओं से मेरी मिलाकात हुई है आज बे भी भारत में हो रही प्रगति को लेकर चकित है, आज उनको भी भरोसा हो रहा है कि भारत जैसा विशाल देश बड़े सपने देख सकता है, इतना ही नहीं उन्हें पूरा भी कर सकता है भाईयों और भहनों, विक्सित भारत के लिए, विक्सित राजस्थान का निर्माण बहुत जरूरी है और विक्सित राजस्थान के लिए, रेल, रोड, बिजली, पानी जैसी महत्वपूर्ण सुविदाओं का तेज विकात होना जरूरी है जब यह सुविधाएं बनेगी, तब किसान पशुपालक को लाब होगा, राजस्तान में उद्योग आएंगे, फैक्टरियां लगेगी, परियटन बढ़ेगा, अधिक निवेश आएगा, तो स्वाभाविक है, जादा से जादा नोक्रियां भी आएगी जब सडके बनती हैं, रेल लाइन बिच्टी है, रेल वेश टेशन बनते हैं, जब गरीवों के घर बनते हैं, जब पानी और गैस की पाइपलाइन बिच्टी हैं, तब निर्मान से जुड़े हर बिजनेस में रोजगार बढ़ता है तब ट्रांस्पोर्ट से जुड़े साथियों को रोजगार मिलता है, इसलिए इस वर्ष के केंद्रिय बजेट में भी हमने आइतिहासिक ग्यारा लाग करोड रुप्य इंफ्रास्ट्रक्टर के लिए रखे हैं, एक कॉंग्रेस सरकार के समय से छे गुना ज़्यादा है, जब ये पैसा खर्च होगा, तो राजस्थान के सिमेंट, पत्थर, सिरेमिक, ऐसे हर उद्योग को लाब होगा, भाईयों और भहनों, बीते दस वर्षों में राजस्थान में गाउं की सडके हो या फिर नेशनल हाइवे और एक्सप्रेस वे आपने देखा हुआ, अभूत पुर्वन निवेश किया गया है, आज राजस्थान, गुजरात और माराष्ट के समूद्री तड़ से लेकर के पंजाब तक चौड़े और आदुरिक हाइवे से जुड रहा है, आज जिन सडकों का सिलान न्यास और लोकारपन हुआ है, उनसे कोटा, उदैपूर, टौंक, सवाई माध्वपूर, बुंदी, अजमेर, भिलवाडा और चित्तोड घड की कनेक्टिविटी बहतर होगी, यही नहीं, इन सडकों से हरियाना, गुजरात, महराष्ट्र और दिल्ली से कनेक्टिविटी भी ससकत होगी, आज भी यहां रेलिवे के विद्धूती करण से लेकर मरम्मत तक के अनेक प्रोजेक्ट्स का लोकारपन हुआ है, बांदी कुई से आगरा फोर्ट्स, रेल्वे लाइन के दोहरी करण का काम पूरा होने के बाद, महदीपूर, बालाजी और आगरा आना, जाना और आसान हो जाएगा, जैपूर में खाती पूरा स्टेशन के शुरू होने से अब ज्यादा ट्रेने चल पाएगी, इसमें यात्रियों को बहुत सुवीदा होगी, साथियों, कॉंग्रेस के साथ एक बहुत बड़ी समस्या ये है, को वो दुर्गामी सोच के साथ सकारत्मग नीतियां नहीं बना सकती, कॉंग्रेस न भविश्य को भाप सकती है, और नहीं भविश्य के लिए उसके पास कोई रोड मैप है, कॉंग्रेस की इसी सोच की वज़़ से, भारत अपनी बिजली ववस्ता को लेकर बदनाम रहता था, कॉंग्रेस के दौर में बिजली की कमी के कारण, पूरे देश में कई-कई गंटों तक अंदेरा हो जाता था, जब बिजली आती भी थी, तो बहुत कम समय के लिए आती थी, करोडों गरीब परिवारों के घर में तो बिजली कनेक्शन ही नहीं था, साथियों, बिजली के अभाव में कोई भी देश विख्षित नहीं हो सकता, और कॉंग्रेस जिस रप्तार से इस चनोती पर काम कर रही थी, उससे बिजली समस्या ठीक होने में कई दसक लग जाते हैं। हमने सरकार में आने के बाद देश को बिजली की चुनोतियों से निकालने पर ध्यान दिया। हमने नीतियां बनाई, निर्णे लिये, हमने सावर उर्जा जैसे बिजली उत्पादन के नए नए सेक्टर्स पर जोड दिया। और आज देखिए, हालाद बिलकुल बदल गए हैं। आज भारत सावर उर्जा सोलार एनरजी से बिजली पैदा करने के मामले में दुनिया में अग्रणी देशों में आ चुका है। हमारे राजस्तान पर सूर्य देव की असिम कृपा है। इसलिए राजस्तान को बिजली उत्पादन के मामले में आत्मनिर भर बनाने के लिए डबल इंजिन सरकार तेजी से काम कर रही है। आज यहां एक सोलर पावर प्लांट का लोकारपन और दो प्लांट का सिलान्यास हुआ है। इन प्रोजेक्ट से बिजली तो मिलेगी ही हजारों नव जवानों को रोजगार भी मिलेगा। साथियों भाजपाश सरकार का प्रयास है कि हर परिवार अपने घर पर सोर उर्जा पैदा करें सोलार एनर्जी पैदा करें और अतिरिक्त बिजली बेचकर कमाई भी करें। इसके लिए केंद्र की बीजेपी सरकार ने एक और बड़ी और बहुत ही महत्वपुन योजना की शुरुबात की है। ये योजना है PM सूर्य घर इसका मतलब है मुप्त बिजली योजना इसके तहत सरकार की तैयारी हर महने 300 यूनिट तक मुप्त बिजली का इंतजाम करने की है। इस योजना के तहत शुरुवात में देज भर के एक करोड परिवारों को जोड़ा जाएगा। केंद्र सरकार छत पर सोलार पैनल लगाने के लिए हर परिवार के बैंक खाते में सीधे मदद बेगेगी। और इस पर 75,000 करोड रुपे खर्च किये जाएगे। इसका सबसे अधिक लाब मद्यमवर्ग और निम्न मद्यमवर्ग परिवारों को होने वाला है। उनकी घर की बिजली मुफ्त हो जाएगी। सोलर पैनल लगाने के लिए बैंकों से सस्ता और आसान रण भी दिलाए जाएगा। मुझे बताया गया है कि राजस्तान सरकार ने भी पांच लाक घरों में सोलर पैनल लगाने की योजना बनाई है। यह दिखाता है कि दबल इंजिन सरकार गरीब और मद्यमवर्ग का खर्च कम करने के लिए कितना काम कर रही है। साथियों विक्सीज भारत बनाने के लिए हम देश के चार वर्गों को मजबूत बनाने में जुटे हैं। यह वर्ग हैं युवा, महिला, किसान और गरीब। हमारे लिए यही चार सबसे बड़ी जातियां है। मुझे खुशी है कि इन वर्गों के यह ससक्तिक करन के लिए मोधी ने जो गारंटी दी थी, उन्हें डबल इंजिन सरकार पूरा कर रही है। अपने पहले बजेट में ही राजस्तान की भाजपा सरकार ने युवाओं के लिए सत्तर हजार भरतियां निकाली हैं। आप पिछली सरकार के दोरान बार बार जो पेपर लिख होते थे न, पेपर लिख से लगातार परेशान रहे हैं। इसकी जाँच के लिए राजस्तान में भाजपा सरकार बनते ही जाँच के लिए S.I.T. बना दी गई है। पेपर लिख करने वालों के खिलाप केंदर सरकार ने अभी पार्लामेंट में कुछी दिन पहले ही एक कड़ा कानून बनाया है, मजबुत कानून बनाया है। इस कानून के बनने के बाद पेपर लीक माफिया गलत काम करने से पहले सौ बार सोचेगा। साथियों, राजस्थान भाजपा ने गरीब परिवार की बहनों को चार सो पचास रुपिये में गैस सिलिंडर देने की गारंटी दी थी, इस गारंटी को भी पूरा किया जा चुका है। इस से राजस्थान की लाखो बहनों को लाब मिल रहा है। पिछली सरकार के दौरान जल जीवन मीशन में हुए गोटालों का राजस्थान को बहुत नुक्षान हुआ है। अब इस पर तेजी से काम शुरू हो चुका है। आज भी हर गर जल पहुचाने के लिए अनेक परियोजनाएं राजस्थान को मिली है। राजस्थान के किसानों को पी एम किसान सन्मान निजी के तहट छे हजार रुपिये पहले से मिल रहे थे। अब बीजेपी सरकार ने वहाँ इसमें दो हजार रुपिये की बढ़ोत्री और कर दी है। हर छेत्र में हम एक-एक करके अपने वाइदे पूरे कर रहे हैं। हम अपनी गारंटियों के प्रती गंबीर है। इसलिए तो लोग कहते हैं मोदी की गारंटी यानि गारंटी पूरा होने की गारंटी। साथियों मोदी की कोशित है कि हर लाभार्ति तक तेजी से उसका हक पहुँचे। कोई भी बंचित न रहे। इसलिए ही हमने विख्षीद भारत संकल्प यात्रा भी शुरू की थी। राजस्थान के करोडों साथियों ने इस यात्रा में हिस्सा लिया है। इस दोरान करीब पौने तीन करोड साथियों की मुप्त स्वास्त जाच हुई। सिर्फ एक महने में ही राजस्तान में एक करोड नए आविश्मान कार्ड बने हैं। पंद्रा लाग किसान लाभारतियों ने किसान क्रेडिट कार्ड के लिए रेजिस्ट्रेशन किया। पी-एम किसान सम्मान निदी उजना के लिए भी लगबग साड़े छे लाग किसान सात्यों ने आवेदन किया है। अब इनके बैंक खातों में भी हजारों रुपी आने वाले हैं। इस यात्रा के दोरान करीब आठ लाख बहनों ने उज्वला गैस कनेक्शन के लिए पंजी करण भी किया है। इन में से सबाद दो लाख कनेक्शन जारी भी हो चुके हैं। अब इन बहनों को भी चार सो पचास रुपीय का सेलेंडर मिलना शुरू हो चुका है। इतना ही नहीं, दो दो लाख रुपीय की जो बिमा योजना हैं, उनसे भी राजस्तान के लगभग सोला लाख साथी जुड़े हैं। साथियों, जब मोधी आपको दी गई ऐसी गारंटिया पूरी करती हैं, तो कुछ लोगों की निंद वुड़ जाती हैं। आप कॉंग्रेस की स्थिटी देख रहे हैं, आपने हाल में ही कॉंग्रेस को सबक सिखाया है, लेकिन यह मानते ही नहीं। आज भी इनका एक एजन्डा है, मोधी को गाली दो। जो भी मोधी को जितनी जादा गाली दे सकता है, उसे कॉंग्रेस उतना ही जोर से गले लगाती हैं। यह विक्सित भारत का नाम तक नहीं लेते, क्योंकि मोधी इसके लिए काम कर रहा है। यह मेडिन इंडिया से बचते हैं, क्योंकि मोधी इसे बढ़ावा देता है। यह वोकल फॉर लोकल नहीं बोलते, क्योंकि मोधी इसके लिए आग्रह करता है। जब भारत पांचवे नंबर की आर्थिक ताकत बनता है, तो पूरे देश को खुशी होती है। लेकिन कॉंग्रेस के लोगों को खुशी नहीं होती। जब मोधी कहता है कि अगले कारकाल में भारत दुनिया की तीसरे नंबर की ताकत बनेगा। तब भी पुरा देश आत्मविश्वा से महर जाता है। लेकिन कॉंग्रेस के लोग इसमें भी निराशा ढूमते हैं। मोधी कुछ भी करे, मोधी कुछ भी करे, ये उसका उल्टा कहेंगे, उल्टा करेंगे। चाहे इसमें देश का भरी नुक्षानी क्यों न हो। कॉंग्रेस के पास एक ही एजंडा है, मोधी विरोध, गोर मोधी विरोध, मोधी के विरोध में ये ऐसी ऐसी बाते फैलाते हैं, जिससे समाज बढ़ जाएं। जब कोई पार्टी परिवारबाद के, बौंशबाद के गोर कुछ चकर में फस जाती हैं, तो उसके साथ ऐसा ही होता है। आज हर कोई कॉंग्रेस का साथ छोड रहा है, सिर्फ एक परिवारी ही बहां दिखता है। ऐसी राजनिती युवा भारत को बिलकुल प्रेरित नहीं करती। विशेष रुप से देश का फर्स टाइम बोटर जिसके सपने बड़े हैं, जिसके आकांच्छाय बड़ी हैं, जो विक्सीद भारत के विजन के साथ खड़ा है। विक्सीद राजस्तान विक्सीद भारत का रोड में ऐसे हर फर्स टाइम बोटर के लिए हैं। इसलिए आज कल पूरे देश में एक चर्चा बहुत जोर से हो रही है। लोग कह रहे हैं अपकी बार NDA 400 पार। मुझे विश्वास है कि राजस्तान भी मोदी की गारंटी पर अपना विश्वास और मजबूत करेगा। एक बार फिर आप सभी को विकास कारियों के लिए बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत धन्यवाद। लोग की अपकाओ पर भी मोग कि राजस्तान भी मोगуждत बांग कि यह रए बहुत कि रख़काओा दो झालनização, विको हुत बहुत झाल झालना थाए हुत